नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
bollywood actress यामी गौतम का आज बर्थडे है। 27 फिल्में कर चुकी यामी ने हिंदी के अलावा तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम फिल्मों में भी काम किया है। उनके एक्टिंग करियर की शुरुआत टेलीविजन शो से शुरू हुई थी। उनकी डेब्यू फिल्म विकी डोनर थी, जिसका ऑडिशन उन्हें 2 बार देना पड़ा और उसके बाद रोल मिला। फिल्म सफल रही और यामी ने कुछ और बेहतरीन फिल्मों जैसे बदलापुर, ए थर्सडे और काबिल में काम किया। यामी उन एक्ट्रेस में से है जो बिना किसी फिल्मी बैकग्राउंड के फिल्म इंडस्ट्री में आई और अपनी जगह बनाने में कामयाब हुई, लेकिन उन्हें रिजेक्शन भी काफ़ी झेलना पड़ा। शुरुआती दिनों में एक टीवी शो से सिर्फ इसलिए उन्हें हटा दिया गया क्योंकि उन्होंने मेकर्स से सवाल पूछ लिया था। 2018 में यामी ने बॉलीवुड छोड़कर किसी और फील्ड में काम करने का भी मन बना लिया था, लेकिन उरी द सर्जिकल स्ट्राइक और बाला जैसी फिल्मों ने उन्हें हौसला दिया और वो इंडस्ट्री की कामयाब एक्ट्रेस में से एक है। इस साल वो फिल्म ओ एम जी 2 में नजर आई थी।
बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama TV के साथ। धन्यवाद।